खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ ही देर में देश की 11 करोड़ महिलाओं से संवाद करेंगे। Rajasthan से भी करीब 30 लाख महिलाएं वर्चुअली इस कार्यक्रम से जुड़ेंगी और प्रधानमंत्री को सुनेंगी। आपको बता दें, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा भी इस कार्यक्रम में शामिल होने जा रहे हैं। दुर्गापुरा स्थित कृषि प्रबंधन संस्था के सभागार में ये कार्यक्रम का आयोजन हो रहा है, जहां से मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस कार्यक्रम से जुड़ेंगे। तो देखिए, 8 तारीख को महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, और उससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो आज देश की आधी आबादी को आ, उनसे रूबरू होने जा रहे हैं और संवाद करेंगे। और ऐसे में बड़ी संभावनाएं हैं कि वो देश की आधी आबादी को कई सौगातें भी दे सकते हैं। और हमारे सहयोगी विष्णु शर्मा हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं, सीधा उनका रुख करते हैं, उनसे जानेंगे। विष्णु, अब से कुछ ही देर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो हैं वो देश की आधी आबादी यानी कि जो महिलाएं हैं, मातृशक्ति जो हैं, उनको उनके साथ संवाद करने जा रहे हैं। Rajasthan से भी 30 लाख के करीब महिलाएं जो हैं वो शामिल होंगी। आ, क्या कुछ ये पूरा कार्यक्रम है, आपसे जानना चाहेंगे। साथ ही प्रदेश से और कौन कौन सीएम के अलावा इस कार्यक्रम से जुड़ेंगे?
बिल्कुल, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ देर बाद देश की जो आधी आबादी है, महिला शक्ति है, उससे वर्चुअली जुड़ेंगे, उनसे संवाद करेंगे।
जी।
कार्यक्रम भले ही कोलकाता में होगा, लेकिन देश भर के जो महिला स्वयं सहायता समूह है उनसे प्रधानमंत्री रूबरू होंगे और उनसे संवाद करेंगे, अपनी बात रखेंगे। और Rajasthan की बात की जाए तो Rajasthan में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा सहित उनकी पूरी कैबिनेट अलग अलग स्थानों पर रहेगी इस वक्त।
हम्म
और इसके अलावा पार्टी के जो नेता हैं, पदाधिकारी हैं, वो लोग भी तमाम जगह इस कार्यक्रम से जुड़ेंगे। इस वक्त मैं दुर्गापुरा कृषि अनुसंधान केंद्र हूं, जहां पर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और आने वाले हैं यहां पर, और ये महिला स्वयं सहायता समूह है, वो लोग यहां पर इकट्ठे हुए हैं।
जी। हम्म
आप देख सकते हैं सीधी तस्वीरों के जरिए अलग अलग जगह से आई है, क्योंकि एक महिला स्वयं सहायता समूह है उसमें करीब ग्यारह की संख्या होती है, लीडर के अलावा दस संख्या और होती है। और इस तरह के कई समूह गाँवों में होते हैं, शहरों में, वार्डों में हैं।
जी। हम्म
तो वो तमाम लोग जो हैं वो अब उनको पार्टी से जोड़ने का एक अभियान है, महाअभियान। आप देख सकते हैं सीधी तस्वीरों के जरिए, क्योंकि कहीं ना कहीं लगातार ये महिला स्वयं सहायता समूह गाँव में रहकर आर्थिक सशक्तिकरण का बेहतर उदाहरण है और उसके लिए इनसे अब रूबरू होगा।
हम्म हम्म
कोई पार्टी इनसे पहले संपर्क नहीं थी, क्योंकि इस तरह के कई समूह हैं।
जी।
अब बीजेपी ने एक अभियान सा शुरू किया है यहाँ पर, और इस अभियान के तहत पहले महिला स्वयं सहायता समूह से बीजेपी कार्यकर्ताओं ने संपर्क किया और उसके बाद यहाँ पर आ, संपर्क करने के बाद उन्हें सम्मानित किया अलग अलग जगह।
हम्म हम्म
और अब ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअली संबोधित करने वाले हैं। महिला स्वयं सहायता समूह के कुछ हैं हमारे साथ कार्यकर्ता, कहाँ से आए आप और क्या है आप लोगों को?
सर मेरा सर मेरा नाम अंजू शर्मा है और मैं बिहारीपुरा पंचायत से आई हूँ।
मैं स्वयं सहायता समूह में जुड़ने के बाद मतलब मेरी आर्थिक स्थिति ठीक हो गई है और हमें है ना मतलब मोदी जी ने लखपति दीदी की ट्रेनिंग दिलवाई है, तो इससे हमें आगे बढ़ने के लिए इन्होंने प्रोत्साहन किया है और हम राजीविका का धन्यवाद करते हैं कि आज हम यहाँ तक पहुँच पाए। हम गांव से बाहर कभी नहीं निकलते थे, हम जानते भी नहीं थे पंचायत क्या होती है, पंचायत समिति क्या होती है। स्वयं सहायता समूह में जुड़ने के बाद हमें छोटी मोटी मीटिंगें होने लगी और हमें पंचायत समिति में छोटे मोटे प्रोग्रामों में बुलाया गया और हम शक्ति बंधन में आज यहाँ तक पहुँच पाए हैं, तो सब मोदी जी और मुख्यमंत्री साहब की कृपा से पहुँच पाए हैं।
बिल्कुल, राजीविका के तहत ये पूरे अभियान से जुड़ी हुई है और लगातार, क्योंकि ये आर्थिक रूप से सशक्त है, कुछ लोन लेते हैं और उसके बाद आ, काम करते हैं, किसी तरह आ, बात करते हैं।
हम्म।
किस तरह से आपका समूह काम करता है? आ, बिल्कुल आप देख सकते हैं कि आ, कई महिलाएं यहाँ पर मौजूद हैं, ये लोग यहाँ पहुंचे हैं दूर दर से, दराज के इलाकों से।
जी। हम्म।
अब प्रधानमंत्री इनको संबोधित करने वाले हैं, क्योंकि आ, एक आर्थिक सशक्तिकरण का बड़ा उदाहरण है और इसी को लेकर यहाँ प्रधानमंत्री अपनी बात रखने वाले हैं कि किस तरह ये छोटे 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 समूह है वो कार्य करते हैं, गांवों में काम करते हैं, महिलाओं को सशक्तिकरण आर्थिक रूप से कमजोर है।
जी। हम्म। जी।
अभी बताया कि करीब एक करोड़ जो लखपति दीदी है वो बनाने का टारगेट यहाँ पर प्रधानमंत्री की ओर से दिया गया, तो एक करोड़ लखपति दीदियाँ यहाँ बनाई जाएगी और उसको लेकर भी कई कार्यक्रम हो चुके हैं। Rajasthan में कार्यक्रम हुआ था, उसमें खुद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू आई थी।
जी।
तो ऐसे में लगातार ये जो चल रहा अभियान एक बड़ा अभियान है और इसी अभियान के तहत यहाँ बात होगी।
हम्म।
अगर बात की जाए तो पूरी कैबिनेट के सदस्य अलग अलग जगह इसी तरह ग्रुप में जो महिलाएं ग्रुप है उनके साथ संवाद सुनेंगे।
हम्म। जी।
केंद्रीय जो मंत्री हैं वो लोग उनके लिए कहा गया वो अलग अलग जगह पूरे देश भर में इस संवाद को जरिए जुड़ेंगे, वर्चुअली संवाद से जुड़ेंगे।
हम्म।
Rajasthan में बात की जाए तो जैसे कृषि मंत्री किरोड़ी लाल शर्मा है, किरोड़ी लाल मीणा है, वो कानोता से जुड़ेंगे।
जी।
वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष cp joshi वो अलग इलाके से जुड़ेंगे। बीजेपी के जो तमाम पदाधिकारी है वो रहेंगे।
हम्म।
बीजेपी प्रदेश कार्यालय में भी इस तरह का कार्यक्रम हो रहा है।
हम्म।
Rajasthan की अगर बात की जाए तो करीब 11,500 स्थानों पर इस तरह के कार्यक्रम हो रहे हैं जहां वर्चुअली सीधा सीधा संवाद से लोग जुड़ेंगे और प्रधानमंत्री जुड़ेंगे।
जी। हम्म।
खासतौर से करीब 50 से 60 इंच के जो एलईडी है वो एलईडी स्क्रीन लगाने के निर्देश तमाम पंचायतों पर दिए गए हैं।
हम्म।
जहां पर ये कार्यक्रम होंगे वहां पर इस तरह के निर्देश दिए गए हैं।
हम्म।